सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel career Gyan पर। एक बार फिर हम लेकर आए हैं आपके लिए बिजली विभाग की एक और बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर। जी हां दोस्तों, उत्तराखंड बिजली विभाग ने एक नया नोटिस जारी किया है जिसके तहत वे Management Trainee के खाली पदों को भरने जा रहे हैं। कोई आवेदन शुल्क भी आपको इस भर्ती पर जमा नहीं कराना है। सीधी भर्ती है, बिना किसी एग्जाम के, केवल इंटरव्यू के आधार पर यहां पर आपके सिलेक्शन का डिसीजन लिया जाएगा। कम से कम 12वीं पास कैंडिडेट्स इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स इस भर्ती पर लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, कितनी यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज है जिनके लिए आप आवेदन कर सकते हो, कितनी सैलरी आपको सक्सेसफुली रिक्रूट होने के बाद उत्तराखंड बिजली विभाग के द्वारा प्रोवाइड की जाएगी, क्या यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है जिसके तहत आपका चयन किया जाएगा, क्या डेट है जिससे पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो और कैसे आवेदन कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड यानी कि उत्तराखंड बिजली विभाग में यह भर्ती निकली है, जहां पर पोस्ट का नाम है management trainee ICSI। Total number of vacancies यहां पर उत्तराखंड बिजली विभाग के द्वारा डिसाइड की जाएगी कि कितने कैंडिडेट्स को यहां पर रिक्रूट किया जाना है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट्स का कम से कम 12वीं क्लास पास होना जरूरी है कंप्यूटर साइंस के साथ। एज लिमिट की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट्स की आयु सीमा यहाँ पर उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड के अनुसार रूल्स और रेगुलेशंस के हिसाब से रखी जाएगी। सैलरी की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट्स को यहाँ पर रुपये 5000 फॉर इंटरमीडिएट एग्जीक्यूटिव ट्रेनी और रुपये 8000 फॉर प्रोफेशनल ट्रेनी की पोस्ट के रूप में प्रोवाइड कराए जाएंगे। एप्लीकेशन फीस की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो कोई आवेदन शुल्क आपको इस भर्ती पर जमा नहीं कराना है, बिल्कुल फ्री आवेदन कर सकते हो। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट्स का सिलेक्शन यहाँ पर केवल इंटरव्यू के माध्यम से किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सीधी भर्ती है, बिना किसी एग्जाम के केवल इंटरव्यू के आधार पर आपके सिलेक्शन का डिसीजन लिया जाएगा। डेट्स की अगर इस भर्ती की बात की जाए तो इस भर्ती पर आवेदन करने की लास्ट डेट 15 मई 2019 है। जी हाँ दोस्तों, 15 मई 2019 के बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म इस भर्ती पर एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। अब हम आपको बता दें कि कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले कैंडिडेट्स को उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉग ऑन कर लेना है, जो कि है www.uttarakhandjalvidyut.com। इस वेबसाइट को लॉग ऑन करने के बाद आपको इस भर्ती से रिलेटेड ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करना है। ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को ओपन करने के बाद आपको पूरी डिटेल उसमें से रीड करनी है। पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती पर ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरकर आपको भेज देना है to general manager P&IR UJVN limited, Yamuna Bhavan, Yamuna colony, Dehradun 248001। जी हाँ दोस्तों, आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरकर लास्ट डेट से पहले पहले इस एड्रेस पर सबमिट कर देना है। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन करके पूरी डिटेल उसमें से रीड कर सकते हो। प्लस आपको उसी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी दिया गया है, जिसको भरकर आप लास्ट डेट से पहले पहले सबमिट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट और एप्लीकेशन फॉर्म के फॉर्मेट का डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो। ये डिटेल आप वीडियो पॉज करके या फिर इस ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके वन बाय वन करके उसमें से रीड कर सकते हो। Then उसके बाद आपको इस भर्ती पर ऑफलाइन आवेदन कर देना है। ऑफलाइन आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी आपको यहीं पर इस ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में एंड में दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटो अफिक्स करना है। उसके बाद आपको अपना नाम कैपिटल लेटर्स में यहाँ पर लिखना है, अपने पिताजी का नाम आपको यहाँ पर कैपिटल लेटर्स में लिखना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर प्रोवाइड करानी है, अपना जेंडर बताना है कि आप मेल हो या फिर फीमेल, अपना एड्रेस आपको यहाँ पर इन कॉलम्स में भरना है, अपना पिन यहाँ पर फिलअप करना है, कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस भी आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपको पूरी डिटेल यहाँ पर इस एप्लीकेशन फॉर्म में एक्यूरेटली फिलअप करनी है। Then उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को लास्ट डेट से पहले पहले दिए गए एड्रेस पर सबमिट कर देना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग रिक्रूटमेंट्स की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।